तो दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का भारती टेक चैनल पर। मैं हूं आपका अपना दोस्त अजय कुमार भारती। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उत्तर प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की भर्ती जो कि आपकी जल्द ही आई है, और इसमें आपको बताएंगे कि सिलेबस क्या होने वाला है, साथ में आपको बताएंगे एलिजिबिलिटी क्या होगा और पोस्ट कितने होने वाले हैं। हालांकि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर तकरीबन 4000 पोस्ट हैं और किस कैटेगरी के लिए कितना पोस्ट होने वाला है, तो आपको कंप्लीट डिटेल इस वीडियो में बताने वाले हैं। साथ में यहाँ पे एक क्वेश्चन आ रहा है लोगों के मन में कि बीएससी होम साइंस वाले अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि बीएससी नर्सिंग वाले तो अप्लाई करेंगे ही करेंगे, लेकिन बीएससी होम साइंस का क्या मसला है उस पर भी यहाँ पर हम कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं और कौन कौन से कोर्स वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। तो दोस्तों बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिए ताकि जब भी कोई नई नोटिफिकेशन आए उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पर मेरे पास ये कंप्लीट नोटिफिकेशन अवेलेबल हो चुका है, यहाँ पर हम पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि जो टोटल वैकेंसी आई है वो किस कैटेगरी के लिए कितना होने वाला है। तो यहाँ पर जो पोस्ट है उसका नाम है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, जिसमें जो अनरिजर्व कैटेगरी है उनके लिए 1600 पोस्ट है। EWS के लिए यहाँ पर 400 यहाँ पर पोस्ट दिया गया है, जबकि OBC के लिए यहाँ पर 1080 पोस्ट है, SC के लिए 840, जबकि ST candidates के लिए कुल मिला के 80 पोस्ट होने वाली है। तो यहाँ पर कुल मिला के 4000 पोस्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं। आगे हम बात करें, नोटिफिकेशन जो है वो आज के डेट में ही आया हुआ है और यहाँ पर अप्लाई कब से करना है और लास्ट डेट क्या होने वाला है वो भी देख लेते हैं। तो अप्लाई करने का जो डेट है वो 4/2 से है, यानी कि आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई करने में कोई इशू नहीं है। अंतिम डेट की बात करें तो 13 तारीख तक की अंतिम डेट रखी गई, यानी कि 13 फरवरी तक आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, तो जल्द ही अप्लाई करिए। और यहाँ पर देख लेते हैं एलिजिबिलिटी में, तो सबसे बड़ा मसला यहाँ पर यही होने वाला है। एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर लिखा है कि candidates who have successfully completed BSc nursing with integrated curriculum of certificate in community health of nursing, यानी कि CCHN और पोस्ट बेसिक, ठीक है, basic BSc nursing course with integrated curriculum of certificate of community post of nurse, यानी कि CCHN from academic year 2020 and onward from an Indian Nursing Council, State Nursing Council, recognized institute of university will be eligible to apply। यानी कि कुल मिला के अगर हम बात करें यहाँ पर तो BSc जो नर्सिंग वाले लोग हैं, ठीक है, BSc nursing वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपको ध्यान रखना है, इसके अतिरिक्त कोई भी कैंडिडेट ऐसा है जो अन्य कोर्स को कंप्लीट किया है वो यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकता। हालांकि डिप्लोमा वगैरह अगर हो सकता है तो वो अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे।
तो दोस्तों ये तो हो गई बात इसकी। सिलेक्शन प्रोसेस आपको पता है कि नॉर्मली एग्ज़ाम होगा आपका और एग्ज़ाम में आपकी मेरिट वगैरह बनाई जाएगी, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं जो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो क्या होने वाला है, और वो है आपकी इसमें कुल मिला के बात करें कि सिलेबस क्या होने वाला है। तो चलिए हम सिलेबस की तरफ बढ़ते हैं और सिलेबस को देखते हैं कि आपका सिलेबस इसमें क्या होने वाला है। तो यहाँ पर अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स के लिए आप देख सकते हैं कि कौन कौन सी कितनी वैकेंसीज यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। तो फ्रेंड्स हालांकि अभी तक इसमें सिलेबस का कोई भी मसला सामने नहीं आया है, सिलेबस जारी नहीं किया गया है, लेकिन जैसे ही सिलेबस आता है दोस्तों आपको बता दिया जाएगा कि सिलेबस में क्या क्या होने वाला है। लेकिन फिर भी आप ध्यान रखेंगे जो भी बीएससी नर्सिंग से रिलेटेड है, ठीक है, बीएससी नर्सिंग से रिलेटेड जो आपने कोर्स किया है तो क्वेश्चन भी आपके उसी के रिलेशन से होने वाला है, ठीक है। तो ये आपको विधिवत ध्यान रखना है कि कैसे ये अप्लाई करना है। बात करें इसमें चालान की, तो चालान किसी भी कैंडिडेट के लिए कोई भी चालान आपको नहीं देना है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के लिए हो, आपको ज़ीरो चालान पे करना है सभी कैटेगरी के लिए। तो चालान से आपको फुर्सत मिल गई है और अप्लाई आप तुरंत करिए। अप्लाई करते समय यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है कि कैसे हम अप्लाई करें तो कमेंट सेक्शन में जाके तुरंत आप बताइएगा, उसकी तत्काल जानकारी आपको कमेंट के थ्रू ही दे दी जाएगी। तो दोस्त उम्मीद है इस वीडियो में आपको अच्छे से जानकारी मिल गई होगी इस पोस्ट के बारे में। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for the watching.